नमस्ते, आज हम हिंदी साहित के राष्ट कवी और दद्दा के रूप में विख्याद मैधरी शरंड गुप्त जी द्वारवी रजित सकी वे मुझसे कहकर जाते नाम काविदा पर विचार करेंगे मैधरी शरंड गुप्त जी को संस्क्रिद हिंदी तदा बंगला साहित का अध्यायन घर से ही मिला था आपकी रचनावों में बाउत दर्शन महाभारत तदा रामायन के कताने के आते हैं मैधरी शरंड गुप्त जी को सन 1930 में महात्मा गांदी जी ने राष्ट्र कवी कहा था आपकी महा कावी है साकेत इसके अलावा जैद्रदवद, भारत भारदी, पंचवडी, शोधरा जैसे ठेर सारे घंड कावी भी आपने लिखा है आपका अनूदित रचना है मेधनादवद, वीरांगना, सोपन वासवदत आदी गुप्त जी के कावी रचनावों की विशेशता यह है कि आपने अपनी रचनावों में उपेक्षित इदिहास से इदिहास ग्रंधों में उपेक्षित नारी पात्रूम को अपनी रचनावों में स्थान दिया जैसे कई-कई, मंधरा, औरमिला, शोदरा जैसे पात्रूम को अपनी रचनावों में स्थान दिया और हमें पढ़ने के लिए है सकी वे मुझसे कहकर जाते गौदम बुद्ध के कहानी आप सबको मालूम है आत्म साक्षातकर के लिए कौदम बुध ने या सिधार्त ने अपनी पत्नी और बैटे को छोड़ कर रातों रात भाग गए थे इसके बाद ये शोधर्या को क्या हो गया वो हमें पता नहीं है माईद्रिशरन गुप्च जी ये शोधर्या की वेदना हमारे सामने प्रसुत कर रहे है सखी वे मुझसे कहकर जाते कहतो क्या मुझको वे अपनी पद बादा ही पाते मुझको बहत उन्होंने माना फिर भी क्या पूरा पैचाना माईने मुख सी को जाना जो वे मन में लाते सखी वे मुझसे कहकर जाते सवयम सुसजित करके शन में प्रियतम को प्राणों के पड़ में हमें भेज देती है रण में चांत धर्म के नाते सखी वे मुझसे कहकर जाते बार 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 ये शोद्रा येही बात दोहरा रही है अपने पती मुझसे कहकर नहीं कया है हुआ न ये भी भाग अभागा किस पर विफल गर्व अब जागा जिसने अपनाया था क्या रहे स्मरण ही आते सखी वे मुझसे कहकर जाते नयन उन्हें नयन उन्हें हे निश्टुर केते पर इनसे जो आजू बेते सदे हरदई वे कैसे सेते गए तरस ही खाते सखी वे मुझसे कहकर जाते जाएं सिद्धी पावें वे सुख से दुखी नहो इस जन के दुख से उपालम दू माइं की सुख से आज अथिक वे भाते सखी वे मुझसे कहकर जाते गए लोट भी वे आवेंगे कुछ अपूर अनुपम लावेंगे रोते प्राण उन्हें पावेंगे पर क्या गाते गाते सखी वे मुझसे कहकर जाते चायावादी कवी मैदली शरण गुप्त जी द्वहरा रजीत येशोधरा कावी की पांक्तियां है यह है इस अरचना में स्वाभिमानी येशोधरा का चित्र कवी ने हमें दिया है इसोधरा का मानना है कि सिधात ने जो कृत किया उसे सभी नारी जाती अपमानित है उन्होंने रात में सोते बच्चे वा पत्नी को चूट कर गया जो नारी समाज के लिए काड़ांकर है इसोधरा को ये दुख हुआ कि उसकी पदी को जाना ही तो ता उन्हें बता कर जाना था इसोधरा कह रही है अगर पदी मुझसे कह कर जाते तो मैं कभी भी उनकी राह में बादा नहीं डालती अपनी पदी को एक नई सिद्धी मिले तो उसमें कौन पत्नी बादा डालना चाहेगी मैं चेत्रानी हूँ चेत्रानी पत्नी पती को सुसजित करके रेंड में भेजने वाली है शत्री धर्म का पालन करते होंगे करते हुए हम ही उनको रण के मैदान में भेजती है इतना कर पाने वाले एक शत्रानी अपनी पदी आत्म साक्षात कार के लिए निकलते है तो उसको कैसे रोकेगी यही इशोद्रा की सवाल है मेरा भाग ही अब अभागा बन गया अब किस पर यह विफल गर्ब गया जिसे अपनाया था उन्होंने ही मुझे छोड़ा बिचुड़न के वक्त हमारी आंखों से तब जो आमसु निकलती सहर्दे गोदम उसे सहना ही पाते इसलिए शायद वो मुझे पर तरस कर तरस घाकर ही चलेगे अब शायद चिंदा हुई होगी सिधात को शायद मेरे पत्नी मुझे जाने नहीं देंगे जो भी हो अब गया अब इसा अपने सागी से बता रही है ये शोधरा वो आत्मसाक्षादकार मिलने के बाद वापस आएंगे तब उनका साकत में हस्ते हस्ते कर नहीं सकती क्योंकि जब वो आत्मसाक्षादकार के लिए निकले थे चोरी चोरी चुपके चुपके चले गए थे यही इस कविदा का आशे है